मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और टाइमली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को भी दबाएं, जिससे नए वीडियोस की जानकारी आपको समय से प्राप्त हो सके। धन्यवाद।
नमस्कार, मैं हूं वैभव नाथ शर्मा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे नौ जनवरी के पंचांग, राशिफल और महा उपाय के बारे में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं पंचांग की। विक्रम संवत दो हज़ार अठहत्तर मास चल रहा है पौष का, तिथि शुक्ल पक्ष की सप्तमी की तिथि है, रविवार का दिन है, नक्षत्र है रेवती, योग है परिघ और करण है वाणिज। और व्रत पर्व और त्यौहार की अगर बात करते हैं तो गुरु गोविंद सिंह जी की जयंती आज मनाई जा रही है। तो ये तो बात रही आज के पंचांग की। अब चर्चा करते हैं राशिफल की। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं मेष राशि की। मेष राशि वाले जातक लोगों के लिए कार्यों में रुचि आपके लाभ को आज प्रभावित कर सकती है। आपका इंटरेस्ट नहीं बनेगा, अरुचि हो जाएगी काम में। तो काम में थोड़ा सा मन लगाइए, अपना ध्यान जो इधर उधर भटक रहा है उसको आपको नियंत्रित करना होगा। ओम कांताय नमः मंत्र का एक सौ आठ बार जाप करें। मानसिक तनाव लेने से आपको बचना चाहिए। वृषभ राशि। वृषभ राशि वाले जातक लोगों के लिए आ, कोई बिगड़ा अथवा रुका हुआ कार्य आज पूर्ण हो सकता है। किसी नए कार्य के प्रारंभ की योजना भी आज आप बना सकते हैं। ओम कृतने नमः मंत्र का एक सौ आठ बार जाप करें। संपत्ति या उसके अलावा अन्य कहीं निवेश की योजना हो तो उससे आपको बचना चाहिए। मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले जातक लोगों के लिए विकास के नए मार्ग मिलेंगे। किसी अनुभवी व्यक्ति का सहयोग कार्यपूर्ति में सहायक होगा। ओम कैवल्य सुखदाय नमः मंत्र का एक सौ आठ बार जाप करें। दिल की बात आप हर किसी से चर्चा न करें। कर्क राशि। कर्क राशि वाले जातक लोगों के लिए नवीन गतिविधियां लाभकारी रहने वाली हैं। बुद्धि चातुर्य से अनेक कठिनाइयां आपकी दूर होंगी। ओम गजाननाय नमः मंत्र का एक सौ आठ बार जाप करें। आलस्य बिल्कुल भी आपको सुहाएगा नहीं। सिंह राशि। सिंह राशि वाले जातक लोगों के लिए आपके प्रयास से जो भी कार्य में बाधा आ रही है, रुकावट हो रही है, उसको आज आप दूर कर पाएंगे। कार्य के विघ्न आपके प्रयास से दूर होने के योग बनते हैं। ओम गणेश्वराय नमः मंत्र का एक सौ आठ बार जाप करें। यात्रा करने से आपको बचना चाहिए। कन्या राशि। कन्या राशि वाले जातक लोगों के लिए कार्यक्षेत्र में किसी बड़े और शुभ परिवर्तन, बदलाव की संभावना आपके लिए बनती है। साथ ही साथ नौकरी पेशा लोगों को नौकरी में पदोन्नति के प्रबल योग दिखाई देते हैं। ओम गतिने नमः मंत्र का एक सौ आठ बार जाप करें। संध्या काल में अध्ययन करने से आपको बचना चाहिए। तुला राशि। तुला राशि वाले जातक लोगों के लिए आज व्यापार में विशेष उतार चढ़ाव की स्थिति बनेगी। मानसिक तनाव बना रहने वाला है। ओम गुणातीताय नमः मंत्र का एक सौ आठ बार जाप करें। रात्रि काल में बाग बगीचे में, उपवन में जाने से आपको बचना होगा। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले जातक लोगों के लिए पुराने संबंधों में यश की वृद्धि होगी। जीवन साथी के व्यवहार में अनुकूलता रहेगी। ओम ग्रहपतये नमः मंत्र का एक सौ आठ बार जाप करें। यात्रा में लापरवाही करने से आपको बचना चाहिए। धनु राशि। धनु राशि वाले जातक लोगों के लिए स्वास्थ्य के प्रति आज आपको सचेत रहना होगा। जीवन साथी से कुछ समय के लिए अलग रहने के योग आपके लिए दिखते हैं। ओम गौरी पुत्राय नमः मंत्र का एक सौ आठ बार जाप करें और दिन में शयन करने से आपको बचना होगा। मकर राशि। मकर राशि वाले जातक लोगों के लिए शारीरिक परेशानी हो सकती है, विशेषकर मानसिक कष्ट रहने की संभावना आपके लिए बनती है। ओम चक्रणे नमः मंत्र का एक सौ आठ बार जाप करें। वाहन का प्रयोग बहुत सावधानी से करें।
कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले जातक लोगों के लिए आज किसी महत्वाकांक्षा की पूर्ति होगी। राजनीतिक संबंध आपके लिए लाभकारी रहने वाले हैं। ओम चंडाय नमः मंत्र का एक सौ आठ बार जाप करें। भूखे पेट घर से निकलने से आपको बचना चाहिए। मीन राशि। मीन राशि वाले जातक लोगों के लिए नए प्रस्ताव मन में उत्साह उत्पन्न करेंगे। खानपान में आज आपको सावधानी रखनी होगी। ओम चतुराय नमः मंत्र का एक सौ आठ बार जाप करिए और किसी वृद्ध व्यक्ति का अनादर या उनकी बातों की अनदेखी करने से आपको बचना चाहिए। तो दोस्तों ये तो बात रही आज के बारह राशि की। हम लोगों ने जाना ग्रह नक्षत्र की स्थितियां क्या कहती हैं और दिन को शुभ बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। अब हम लोग बात करेंगे आज के महा उपाय की, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि गुरुवार को केसर और हल्दी का एक छोटा सा उपाय आप कैसे करें जिससे जीवन सुखमय भी बने और जीवन में सुख शांति की भी, ऐश्वर्य की भी प्राप्ति हो। और इस उपाय के लिए मैं आपको इंसिस्ट करूंगा, मैं आपको बार बार आग्रह करूंगा कि शुरुआत के दिनों में, अगर नए साल की शुरुआती कुछ दिनों में इस उपाय को अगर आप अपना लेते हैं तो आने वाला आपका पूरा साल जो है बृहस्पति देवता की कृपा से, गुरु ग्रह बृहस्पति और भगवान विष्णु की कृपा से सुखमय ऐश्वर्य से परिपूर्ण हो सकता है। क्या है ये उपाय, बहुत ध्यान से सुनिए। किसी भी गुरुवार के दिन केसर अथवा हल्दी का तिलक आपको अवश्य लगाना चाहिए और एक बार आप ये उपाय शुरू कर लेते हैं तो आपको इसको छोड़ना नहीं चाहिए, क्योंकि तिलक लगाना तो बहुत अच्छा काम है ना, मानसिक शांति देता है, दिमाग को ये ठंडा रखता है, तो ये आप कभी भी कर सकते हैं। और इस उपाय को शुरू करने के लिए गुरुवार का दिन सबसे इसके लिए योग्य दिन होता है, सबसे शुभ दिन होता है। तो किसी भी गुरुवार से इस उपाय को आप शुरू कर सकते हैं। तो साल के पहले गुरुवार से, दूसरे गुरुवार से, तीसरे गुरुवार से अगर आप शुरू कर लेंगे तो आने वाला साल आपका बहुत ही शुभ हो जाएगा। तो करना यह है कि गुरुवार के दिन केसर अथवा हल्दी का तिलक, या तो केसर का तिलक लगाएं या हल्दी का तिलक लगाएं। कुछ लोगों को मैंने ऐसे भी करते देखा कि केसर घोल करके उसमें एक चुटकी हल्दी डाल लेते हैं, हल्दी चूर्ण, और दोनों को मिला करके उसका एक पेस्ट बना लेते हैं, उसका तिलक बना लेते हैं। इससे आपको मानसिक बल मिलता है, जिससे पारिवारिक जीवन में भी सुखद स्थितियां बनी रहती है। कुंडली में अगर बृहस्पति का योग कुछ खराब रहता है तो वह योग मजबूत होने लगता है। ये लालकिताब का बहुत माना हुआ उपाय है। और पुरुषों के लिए बृहस्पति धन कारक होता है, महिलाओं के लिए बृहस्पति पति कारक होता है। तो दाम्पत्य सुख को भी ठीक करता है, दाम्पत्य जीवन भी खुशहाली लाता है और आर्थिक पक्ष को यह बहुत मजबूत करने का बहुत सरल टोटका है। किसी व्यक्ति की वाणी अगर बहुत खराब है, बोली बहुत खराब है, असंयमित बोली है, उसका अपनी जबान पर कंट्रोल नहीं रहता, वो किसी को भी अंडबंड बोल जाता है, कुछ भी बोल जाता है, क्रोध में रहता है, तो इस उपाय को करने से क्रोध पर अपने आप नियंत्रण बनने लगता है। अगर आप गुरुवार से शुरू करके इस उपाय को कुछ दिन लगातार करते हैं, तीन महीने, चार महीने, छः महीने लगातार करते हैं, तो व्यक्ति का व्यवहार भी बहुत संस्कारी होता है, बहुत संयमित होता है, क्योंकि गुरु मजबूत होगा तो आप एक आदर्श व्यक्ति की तरह बिहेव करेंगे, व्यवहार करेंगे, तो आपका क्रोध भी नियंत्रण नियंत्रण में आ जाएगा, आपकी वाणी पर भी आपका बहुत अच्छा कंट्रोल हो जाएगा, आप हर व्यक्ति से अच्छे तरीके से बात कर सकेंगे। और अगर ये दो चीज़ें ठीक हो जाती हैं, आपका क्रोध नियंत्रित हो जाता है, आपकी वाणी, आपका व्यवहार ठीक हो जाता है, तो जीवन में सुख ऐश्वर्य जो है वो अपने आप आने लगता है। क्योंकि नब्बे परसेंट लोग अपनी वाणी से अपने बनते हुए काम को बिगाड़ लेते हैं, अपने बिहेवियर से, अपने गुस्से से, अपने क्रोध से झगड़ा करके अपने जीवन में अशांति पैदा कर लेते हैं। तो अगर यही दो चीज़ें ठीक हो जाएँ तो जीवन में सुख शांति का, ऐश्वर्य का और समृद्धि का वास हो जाता है। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि शास्त्र से जुड़ी हुई बातें, ज्ञान की बातें जो आपको हमारे YouTube channel से प्राप्त होती हैं वह निश्चित ही पसंद आती होंगी। आप सभी से बार बार आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर ज़रूर करें। और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो, मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल वैभव। नमो नारायण।
सब्सक्राइब करें मेरे यूट्यूब चैनल को, साथ में बेल आइकॉन भी दबाएं, जिससे मेरे चैनल पर हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी उपायों के वीडियोस की जानकारी आपको सबसे पहले मिल जाए। धन्यवाद। तो यदि आप अपनी किसी भी व्यक्तिगत समस्या के लिए मुझसे परामर्श और समाधान चाहते हैं, यानी आप अपनी किसी भी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए मुझसे कंसल्टेशन और रेमेडीज चाहते हैं, तो उसके दो तरीके हैं। टेलीफोनिक कंसल्टेशन, फ़ोन पे बात करना, और दूसरा फेस टू फेस यानी पर्सनल मीटिंग के करना। आप हमें फ़ोन के माध्यम से, ईमेल और WatsApp के माध्यम से अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। हमारा नंबर है triple nine zero seven two four one three one. आपको दो नंबर दे रहा हूं, इन दोनों नंबर पे WatsApp अवेलेबल है, आप WatsApp करें। Nine eight one eight three double zero one four six ये हमारे ऑफिस का दूसरा नंबर है। अगर आप हमें ईमेल करना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी नोट कर लीजिए, S H A R M A dot Vaibhava V A I B H A V A at the rate Gmail dot com पर। इस पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। मित्रों, आजकल फ़ोन कॉल्स बहुत ज़्यादा हैं और मुझे भी मालूम है आप लोग कॉल करते हैं, फ़ोन रिसीव नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं। ऐसे में ईमेल और WatsApp करना सबसे बेहतर तरीका है। धन्यवाद।